दोस्तों कहते हैं कि कम उमर के प्यार का अंजाम बहुत ही बुरा होता है दोस्तों एक भांजा अपने ही मामी को दिल दे बैठता है उससे प्यार कर बैठता है और इतना ही नहीं वो अपने मामी के साथ सारीरिक संबंध भी बना लेता है और उनको प्रेगनेंट भी कर देता ह दोस्तो जो आज की कहानी है बहुत ही सर्मसार कर देने वाली है आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिर ऐसा भी हो सकता है दोस्तो आए पूरी कहानी इस वीडियो में जानते हैं पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेश्ट है कि वीड दोस्तो आज की सच्ची कहानी है उत्तर परदेश के बस्ती जीले की बस्ती जीले का रहने वाला राहुल जिसकी उम्र होती है 30 वर्स और उसकी बीवी होती है उसकी उम्र होती है 28 वर्स और जो उसके पिताजी होते हैं उनका उम्र होता है 48 वर्स और उसके पिताजी का नाम हो जिसका नाम उर्मिला होता है उर्मिला की भी साधी हो चुकी होती है और वो भी अपने घर में काफी खुस होती है दोस्तों एक दिन उर्मिला के ससुराल से उसका जीजा फोन करता है राहुल को और उसे कहता है कि उर्मिला का देहान्त हो गया है एक्दम अचानक से उसे हाट पेटेक आया और उसी दोरान उसकी मौत हो गई दोस्तों जब यह खबर राहुल सुनता है तो वो काफी दुखी होता है और अपने बीवी और पापा को यह खबर बताता है उसके बाद पूरे फैमिली अपने बेहन के ससुराल जाता है वहां उसका अंतिम संसकार होता है और ज केले जो मेरा बेटा है उसकी परवरिस कैसे करूंगा और मैं फिर से विदेश जा रहा हूँ यहां तो कोई काम है नहीं मेरे लिए जो मैं करूंगा तो दोस्तों जो राहुल का जीजा होता है वो कहता है राहुल से कि तुम विकी को मेरे बेटे को अपने घर ले जाओ और वहीं रखना उसका जो भी खर्चा होगा मैं हर महीने भेज दिया करूंगा और तुम उसे वहीं पढ़ाओ लिखाओ और उसकी परवरिस करो तो दोस्तों जो राहुल होता है वो कहता है अपने जीजा से कि ठीक है जीजा जी इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है आप चले जाए परदेश विक्की को मैं अपने घर ले जा रहा हूं उसको मैं वहीं रखूंगा इसकुल मैं एडमिसन करा दूंगा वहीं पढ़ेगा और हम लोग के साथ ही रहेगा इसमें टेंसन की कोई बात नहीं है आप आराम से जाईए दोस्तों उसके बाद जो उसका जीजा हो होता है घर में किसी चीज की कमी नहीं होती है और जो उसके पिता होते है राहूल के वह भी घर में ही रहता था और जो खेती बारी का काम होता था वह संभाल लेता था और दोस्तों राहूल दो साल पहले ही विदेश से आया होता है उसके साधी के बाद वह विदेश नहीं ग वीजा आ गया है अब मैं विदेश जाना चाहता हूँ तो दोस्तों जो उसके पिता जी होते हैं वो कहते हैं ठीक है बेटा जाओ यहां तो विक्की है ही घर में किसी चीज़ की कमी होगी तो वो है ही मदद करने के लिए दिक्कत नहीं होगी तुम आराम से जाओ बीवी होती है वो तो नई नवेली दुलहन होती है घर से बाहर कहीं निकलती नहीं है और गाओ के ज्यादा किसी लोग को जानती भी नहीं है तो वो कोई भी जरूरत हो उसे किसी भी सामान की तो वो हमेसा बिक्की को ही कहा करती थी कि मुझे इस समान की जरूरत है ला दीजे या फिर ये सबजी वो सबजी कुछ भी जरूरत हो घर में किसी भी चीज की तो वो विक्की से ही कहती थी कि लेकर आईए दोस्तो उन दिनों जो राहूल की बीवी होती है वो अपने भांजे विक्की से इतनी क्लोज हो जाती है कि दोनों में कुछ ज़्यादा ही गहराई हो जाती है दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं विक्की होता है वो हाला कि 14 साल का लड़का होता है पर देखने में बेहत खुबशूरत और हैंसम होता है तो जो राहुल के बीवी होती है और जो बिक्की होता है दोनों एक दूसरे के बेहत करीब आजाते हैं और फिर दोनों आपस में सारीरिक संबंध भी बनाने लगते हैं लेकिन दोस्तों इस बात की खबर कानो कान राहुल के पिता जी को नहीं पहुचती है क्यूंकि उसे ज्यादा घर से मतलब नहीं होता है वो सुभाई खेतों में जाता है तो साम को घर लोड़ता है और फिर उसका जो कमरा होता है वो थोड़े दूरी पर ही होता है घर काफी बड़ा रहता है तो अलग साइड में उनका कमरा होता है तो उसे ज्यादा भनक नहीं पड़ती है इस बात की दोस्तो यह जो सिलसिला होता है संबंध बनाने का वो चलता ही रहता है काफी 6 महीने के बाद एक दिन जो राहुल की बीवी होती है उसे पता चलता है कि वो प्रेगनेंट है तो दोस्तो वो काफी डर जाती है और घबरा जाती है दोस्तो यह बात वो अपने भांजे विक्की क बताती है और उससे कहती है कि मेडिकल से मेरे लिए दवा लादो ताकि मैं इस बच्चे को नश्ट कर सकूँ दोस्तो विकी जाता है मेडिकल इस्टोर और वहां से दवा ले आता है और अपनी मामी को देता है दोस्तो जब वो मेडिसिन खाती है उसके कुछ घंटो बाद ही असर होने लगता है और वो बच्चा नश्ट हो जाता है दोस्तो उसके 15 दिन बाद ही दोनों का जो काम होता है सारीरिक संबन फिर से बनाने लगते हैं और खुब मोज उड़ाते हैं दोनों घर में और उसके फिर देखते ही देखते हैं दो साल हो जाते हैं और फिर जो उसका मामा होता है बिकी का राहूल वो घर पे कॉल करता है अपने पापा को कि पापा जो मेरा दो साल का था वीजा वो पूरा हो चुका है अब मैं घर आ रहा हूँ तो उसके पापा बहुत खुस होते हैं और कहते हैं ठीक है बेटा आजाओ देखते ही देखते कब दो साल हो गए पता ही नहीं चला दोस्तो फिर जो राहूल होता है वो अपने घर आता है और पूरे घर के फैमली काफी खुस होते हैं कि दो साल बाद घर अलोटे हैं दोस्तो राहूल भी अपने घर दो साल के बाद आया होता है तो वो भी काफी खुश होता है वो अपने घर आता है फ्रेस होता है फिर दो पहर का खाना वगरा खाकर मार्केट के लिए निकलता है और अपने कुछ दोस्तों से मिलता जुलता है और कुछ बाते करता है फिर साम क है वो अपने घर आता है और उसकी कहा ना बना रही ह Safety की मन पसंद की नहीं सभी मिल कर चले जाते ढता हैं दोस्तों जब आधी का से सवनारी वारैं जो होती तो पिलाता है दोस्तों विल्य होती है वह मोना कर देती है कि मेरीट ठीक नहीं है पुछ दिन रुक ठीक हे सो जाव इतना बोल के वो चुप हो जाता है और दोनों सो जाते हैं अगले दिन 열 시간 होती है और राहुल अपने बेंग के काम से बाहर चला जाता है और जो उसका भास होता है व्की वह Korean चलता है क्योंकि उसे पता है कि मामा घर आ चुका है कहीं पकड लेंगे रंगे हाथो तो फिर बवाल हो जाएगा तो दोस्तो इस तरह से कुछ दिन चुप चुप कर दोनों सारीरिक संबंध बना रहे होते हैं दिन में ही दोस्तो पर राहूल के घर आने से विक्की और जो उसकी बीवी होती है राहूल की दोनों का मिलना कम हो जाता है इस बात से जो राहूल की बीवी होती है वो काफी परिसान होती है क्योंकि वो उसे बे इंतिहा चाहने लगती है तो विक्की भी इधर कहता है कि मामी अब क्या करेंगे ऐसे हम कैसे मिल सकते हैं तो उसकी मामी कहती है कि आप जो मार्केट से नींद की गोली लेकर आएए मैं हर रज आपके मामा को दूद में मिला कर दूँगी जब वो घहरीनीद में चले जाएंगे तब मैं आपके रूम में आया करूँगी तो दोस्तो विकी भी ऐसाई करता है नीद की गोली लेकर आता है और हर रज रात को राहुल की बीवी दूद में मिलाकर राहुल को पिलाती है दोस्तो वो दूद पीते ही वो एकदम गहरी नीद में चला जाता है यू मानो तो वो बेहोस हो जाता है दोस्तो जब राहुल दूद पीकर सो जाता है तो वो हर रात को ऐसा ही करती है रात को डेर दो बजे के बाद अपने भांजे के कमरे में जाती है और दोनों अपनी जो हवा से वो पूरी करते हैं और फिर अपने अपने कमरे में सो जाते हैं दोस्तो लेकिन राहुल के घर आने से राहुल की बीवी की अजादी खत्म हो चुकी होती है और जो विक्की होता है वो उससे बे इंतिहा मोहबत करने लगती है दोस्तो इसलिए वो एक प्लान बनाती है और अपने भांजे विक्की को बुलाती है और उससे कहती है कि हमारे जो बीच का काटा है आपके मामा उसे हमारे रास्ते से हटा नहीं होगा तो विक्की कहता है पर कैसे हटाएंगे तब उसकी मामी कहती है कि जब आपके मामा रात को सो जाएंगे दूध पीकर वैसे भी वो बेहोस रहते हैं उसी वक्त हम उन्हें मार कर और ठिकाने लगा देंगे तो दोस्तो विक्की कहता है ठीक है ऐसा करना ही पड़ेगा एक दिन रात का समय होता है और जो राहूल होता है वो दूध पीकर सो जाता है और वो बेहोस हो चुका होता है उसी दोरान विक्की और उसकी मामी मिलकर उसका गला घोटते हैं जब वो मर जाता है तो उसे एक बोरी में पेक करके और गाव से दो किलो मिटर दूर किसी जंगल में जाकर ठीकाना लगा देते हैं दोस्तों दोनों लास को ठीकाना लगा देते हैं और फिर आकर घर में अपने अपने कमरे में दोनों सो जाते हैं और सुभा होकर दोनों ऐसा विहेव करते हैं एक दूसरे के साथ ज पता नहीं पिता जी वो कल रात को ही अपने दोस्त के घर गे थे पर अभी तक आए नहीं है तो दोस्तों जो उसका पिता जी होता है राहुल का वो कहता है ठीक है आज आएगा दोस्तों के साथ कहीं घूम फिर रहा होगा या फिर ड्रिंक करके उसी के घर में सोया होगा मैं प बात पर उसके जो पिता जी होते हैं काफी परिसान हो जाते हैं दो पहर का वक्त हो जाता है कहीं पता पता नहीं होता है राह देखते देखते साम हो जाती है तो दोस्तों राहुल के पिता जी काफी परिसान हो जाते हैं और फिर थाने चले जाते हैं नजदी की गाव में जो थाना होता है वहां जाकर रिपोर्ट दर्च करते हैं कि मेरा बेटा कर से ही लापता है घर नहीं आया है दोस्तों उसी वक्त जो ओफिसर्स होते हैं उनके साथ घर आते हैं और घर में सभी लोगों से पूछताच करते हैं तो सभी लोग यही कहते हैं कि जी नहीं कुछ नहीं ह उनका किसी से कोई जगड़ा वगेरा नहीं है दोस्तों फिर पुलिस पूछ ताच करके चले जाते हैं और जो राहुल के पिता जी होते हैं उनसे कहते हैं कि आप टेंशन मत लीजी हम इंक्वारी कर रहे हैं जाज प्रताल कर रहे हैं जैसे ही कोई खबर मिलेगी मैं आपको ज खाने जाते हैं और पुलिस के सामने रो रोकर विंती करते हैं कि कैसे भी करके आप मेरे बेटे को ढूंड लाइए तो दोस्तों जो उसके पिता जी रो रहे होते हैं इस पर जो पुलिस वाले होते हैं वो काफी मायूस होते हैं उनको भी अच्छा नहीं लगता है फिर वो कुछ से पूछ्छते हैं कि आपके घर में कौन कोन है पूरी फैमिली जिनका रिलेस्टन एक दूसरे से क्या क्या है आप सब बताइए तो दोस्तों उनके घर में ज्यादा फैमिली होती हुआ है और 2 साल से वह बाहर था और इनका नातिन बहुँ ही घर में था तो कुछ ना कुछ इन दोनों के साथ ही कोई जोल है जो वो लोग छुपा रहे हैं तो दोस्तों उसी वक्त फिर वो लोग जाते हैं उनके घर राहुल के घर और उनकी बीवी और भान जी को लेकर ठाने आते हैं और थाने में पूछताच करते हैं पुलिस पर दोनों कुछ नहीं बक रहे होते हैं दोस्तों फिर जो अफिसर होते हैं वो लेडिस कॉंस्टेवल को बुलाते हैं और बुला कर जो राहुल की बीवी होते हैं उसको एक अलग कमरे में ले जाते हैं और ले जाकर वहां स पूछते हैं कि तुमने लास को कहां फेका है तो दोस्तों पूलिस के साथ जो राहूल की बीवी है और उसका भांजा जाते हैं उसी जगह पर जहां लास को फेका होता है दोस्तों उस जगह जब पहुचते हैं तो काफी बदबू आ रही होती है क्योंकि दो तीन दिनों का ला दे रही होती है लास दोस्तों पुलिस उस लास को वहां से उठाती है और उसी वक्त पोस्ट माटम के लिए भेज देती है और दोस्तों जब लास पोस्ट माटम करके लाया जाता है तो उसे राहुल के पिता को हैंड ओवर कर दिया जाता है और फिर वो उनका अंतिम संसकार कर और इधर राहुल की बीवी और उसके भांजा को कोर्ट में पेस किया जाता है राहुल की बीवी को सजा सुना दी जाती है और उसका भांजा होता है उसका उम्रे 18 साल नहीं हुआ होता है इसलिए उसे बाल सुधार गिरी में भेज दिया जाता है तो दोस्तों यह रही पूरी कहानी के साथ तब तक के लिए शुक्रिया जैहिंद